ओके, तो आज का आपका टॉपिक है electron transport chain. आज हम electron transport chain को डिटेल स्टडी करने वाले हैं।
अगर आपको पुराने लेक्चर की नीड है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो मैंने टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर electron transport chain. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चेन है और ये चेन पढ़ने के लिए आपको सबसे पहले क्लियर होना चाहिए ग्लाइकोलाइसिस, उसके बाद आपको क्लियर होना चाहिए सिट्रिक एसिड साइकिल, देन आप स्टार्ट कीजिए electron transport chain. ठीक है, तो जिसने ग्लाइकोलाइसिस नहीं देखी, जिसने सिट्रिक एसिड साइकिल नहीं देखी, मैंने दो लोग की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप जाकर देख सकते हैं और काफ़ी अच्छे से समझाया है। आई होप आपको अच्छे से याद होगा। और जिसने देखी हुई है या फिर जिसको आता है ग्लाइकोलाइसिस, सिट्रिक एसिड साइकिल, तो चलो शुरू करते हैं electron transport chain. शॉर्ट में बोलूँ तो ETC। ठीक है, तो देखो पहले मैं लास्ट लेक्चर का कुछ रिवाइज करूँगा आपको। यहाँ पर मैंने आपको बोला था लास्ट लेक्चर में कि ये है आउटर मेम्ब्रेन, ये है इनर मेम्ब्रेन माइटोकॉन्ड्रिया की। ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया बाई लेयर होता है, आउटर मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन, उसके अंदर होता है मैट्रिक्स, ये है मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक, तो हमने देखा था लास्ट लेक्चर में कि माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में TCA मतलब सिट्रिक एसिड साइकिल जो है चलती है, ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। ठीक है, अब यहाँ पे देखो NADH2, FADH2 का फॉर्मेशन होता है सिट्रिक एसिड साइकिल में। हमने देखा था कि एक NADH2 तीन ATP बना रहा था और एक FADH2 दो ATP बना रहा था। ठीक है, तो ये लास्ट लेक्चर की बात है कि सिट्रिक एसिड साइकिल जो है मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में चलती है और वहाँ पर NADH2, FADH2 का फॉर्मेशन होता है। एक NADH2 तीन ATP बनाता है, एक FADH2 दो ATP बनाता है। ठीक, तो देखो मैंने यहाँ पर ETC में आपको सिट्रिक एसिड क्यों रिवाइज कराई, अब सुनना ध्यान से। तो जो सिट्रिक एसिड साइकिल में NADH2, FADH2 बनता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन देने जाता है इनर मेम्ब्रेन में। इनर मेम्ब्रेन में क्या होता है, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में सीक्वेंस ऑफ प्रोटीन रहते हैं। ठीक है, जैसे एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, दूसरा कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, तीसरा कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, इस तरह से कॉम्प्लेक्स प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में। ये इनर मेम्ब्रेन है माइटोकॉन्ड्रिया की, और यहाँ पर देखो एक दो तीन चार, इस तरह से सीक्वेंस प्रेजेंट है प्रोटीन की। तो जो सिट्रिक एसिड साइकिल में NADH2, FADH2 बना था, यहाँ पर बना था मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में, यहाँ से NADH2, यहाँ से FADH2 जाएंगे इन प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस के पास और अपना इलेक्ट्रॉन दे देंगे। क्या बोल रहा हूँ मैं, जो N A D S two, F A D S two citric acid cycle में बना था, ये जाएंगे इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। वहाँ पर क्यों जाएंगे? क्योंकि वहाँ पर कॉम्प्लेक्स ऑफ प्रोटीन प्रेजेंट है, कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू, इस तरह से उनकी नेमिंग होती है, अभी अपन डिटेल में देखेंगे। तो वहाँ पर जाके ये क्या करेंगे, अपना इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है, give their electron to sequence of protein and this sequence present in inner mitochondrial membrane. ये सीक्वेंस जो है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में है और जो N A D S two, F A D S two बनता है मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में, ये जाता है इनर मेम्ब्रेन के पास और दे देता है अपना इलेक्ट्रॉन, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, ये बात आपको क्लियर है। तो देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि एक N A D S two जो है तीन ए टी पी बनाता है, एक एफ ए डी एस टू दो ए टी पी बनाता है। ई टी सी में टोटल थर्टी फोर ए टी पी बनती है, याद रखना electron transport chain में टोटल थर्टी फोर ए टी पी बनती है। एक बार समराइज कर लो, मैंने आपको बोला माइटोकॉन्ड्रिया में दो membrane, outer membrane, inner membrane. जो इनर मेम्ब्रेन है वहाँ पे सीक्वेंस ऑफ प्रोटीन है, ठीक है। और अपन ने लास्ट लेक्चर में देखा था कि मैट्रिक्स में, ये जो माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स है यहाँ पे चलती है सिट्रिक एसिड साइकिल, या फिर आप बोल लो ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, जहाँ पे N A D S two, F A D S two बनता है। और ये N A D S two, F A D S two कहाँ बने, मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। ये जाएंगे इनर मेम्ब्रेन के पास जहाँ पर सीक्वेंस ऑफ प्रोटीन है और वहाँ जाके अपना अपना इलेक्ट्रॉन दे देंगे, ठीक है। क्यों देते हैं? ताकि एटीपी फॉर्मेशन हो। तो देखो अब क्यों देते हैं, कैसे देते हैं, क्या होता है, यहाँ पे मैंने आपको समझा रखा है। आप फ़ोन को जो है रोटेट कर लीजिए और समझते जाइए, ठीक है, मेरे साथ समझिए। देखो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ देखो आप, यहाँ पे क्या है, मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, जहाँ पे ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या फिर आप बोल लो सिट्रिक एसिड साइकिल चल रही है। और यहाँ से क्या हो रहा है, ध्यान से सुनना। देखो ये टी सी ए से मैंने एरो निकाल के यहाँ पे बता रखा है कि टी सी ए से एन ए डी एस टू बन रहा है, ठीक। तो ये जो आपको फ़ोन रोटेट करना पड़ रहा है, इससे अच्छा कि आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे टेलीग्राम की मैंने लिंक दे रखी है, वहाँ से जाकर ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। E T C by S G sir ऐसा मैंने लिखा हुआ है, आप सर्च कर लीजिएगा, मिल जाएगी आपको मेरे चैनल पे। उसके बाद आप ये जो पीडीएफ ओपन कीजिए और अच्छे से सुनिए मेरे को, आपको with in ten minute E T C इतनी तरह अच्छी तरह से याद हो जाएगी, बहुत अच्छी तरह से। तो चलो अपन वापस कंटिन्यू करते हैं। मैंने अभी क्या बोला कि अपन आ गए हैं माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स के अंदर, ये रही मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक। और यहाँ पर देखो, इस यहाँ पर क्या चलती है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल या फिर आप बोल लो सिट्रिक एसिड साइकिल। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, N A D S two का फॉर्मेशन हो रहा था सिट्रिक एसिड में, ये रहा N A D S two. ये N A D S two गया कहाँ पर गया, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन के पास, जो कि प्रेजेंट है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में। देखो यहाँ पे, यहाँ पर देखो, ये है इनर मेम्ब्रेन, एक सेकेंड, ये है इनर मेम्ब्रेन, ठीक है, ये इनर मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन है, और ये आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस है, ये वाला, ये जो खाली स्पेस है, मैं मार्कर चेंज करके बता देता हूँ आपको, ये जो खाली स्पेस है ये आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच का स्पेस है, इसको बोलेंगे हम इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, ठीक। और इनर मेम्ब्रेन जो है, मैंने एक सेकेंड, हाँ, इनर मेम्ब्रेन जो है मैंने थोड़ा बड़ा करके दिखाया है, क्योंकि अगर मैं इनर मेम्ब्रेन को एक लाइन में दिखाता तो फिर कॉम्प्लेक्स कहाँ रखता प्रोटीन के, ठीक है। तो ये दोनों जो है ये इनर मेम्ब्रेन है, इसको बस खोल के दिखा रखा है मैंने इनर मेम्ब्रेन को, और ये जो है ये बीच का स्पेस है, और फिर इसके बाहर क्या आ गई ये आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। अब देखते हैं इसको, देखो हमने बोला कि इनर मेम्ब्रेन में कॉम्प्लेक्स ऑफ प्रोटीन प्रेजेंट है, प्रोटीन के कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है, जैसे ये प्रेजेंट है कॉम्प्लेक्स वन, फिर आता है कॉम्प्लेक्स थ्री, वन के बाद आता है थ्री, ध्यान रखना टू नहीं आता, वन के बाद आता है थ्री, फिर टू आता है थोड़ा सा नीचे, ये रहा, ये जो है थोड़ा सा नीचे शिफ्ट होता है, ठीक। उसके बाद आता है कॉम्प्लेक्स फोर। तो चार कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में, उनका अरेंजमेंट क्या है, कॉम्प्लेक्स वन, फिर आता है कॉम्प्लेक्स थ्री, फिर थोड़ा सा नीचे बनेगा कॉम्प्लेक्स टू, और लास्ट में आएगा कॉम्प्लेक्स फोर। क्लियर है? अब देखो, अब मैंने क्या कहा कि यहाँ पर चल रही है मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में सिट्रिक एसिड साइकिल, यहाँ से N A D S two आ रहा है, तो जैसे ही N A D S two आएगा इस कॉम्प्लेक्स प्रोटीन के पास, ये N A D S two क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा। देखो मैंने यहाँ पे बता रखा है कि ये इलेक्ट्रॉन जा रहा है, ठीक है, किसके पास जा रहा है, एफ एम एन के पास, ठीक है। ये एफ एम एन जो है बड़ा खतरनाक आदमी है, कॉलेज का प्रिंसिपल है ऐसे मान लो आप, ठीक है। इसकी मन की मर्जी चलाता है, इसलिए इसका नाम है एफ एम एन, ठीक है, नाम से पता लग रहा है मन, मन मर्जी चलाता है। ये क्या बोल रहा है बच्चों से कि बेटा कॉलेज की फ़ीस बहुत ज़्यादा है। आजकल हर कोई ये बोलता है कॉलेज की फ़ीस बहुत ज़्यादा है, तो ये भी वही बोल रहा है कि बेटा कॉलेज की फ़ीस बहुत ज़्यादा है। अब मैं गया, मैंने बोला सर हमारी क्या गलती है, देखा होगा आपने ये वाला मीम, हाँ। तो मैं गया, मैंने बोला यार फ़ीस तो बहुत ज़्यादा है, ऐसा क्यों? मैंने पूछा उससे कि ऐसा क्यों, तो वो बोलता है है तो है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, क्यों है ये आप नहीं पूछ सकते, ठीक है। तो एक बार और सुनो, ठीक है सर, अभी तक समझ में आ गया कि मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में जो N A D S two बना था वो गया कॉम्प्लेक्स वन प्रोटीन के पास और उसने दे दिया अपना इलेक्ट्रॉन एफ एम एन को। अब ये मन मर्जी मालिक है, इसने बोला कि हमारी फ़ीस बहुत ज़्यादा है। तो मैं गया, बेचारा सीधा साधा, मैंने बोला सर आपकी फ़ीस क्यों ज़्यादा है? तो वो बोलता है है तो है, है तो है मतलब एच है, ठीक है। अब आप ये नहीं पूछ सकते क्यों है, ठीक है, तो है तो है, क्यों है आप नहीं पूछ सकते, ठीक। तो मैंने बोला कि अब तो भैया काम मुश्किल हो गया, फ़ीस तो बहुत ज़्यादा है, तो बी फंस गई सी वन में, ऐसे याद रखो, साइटोक्रोम बी फंस गई सी वन में। क्या बोलोगे? साइटोक्रोम बी फीस के चक्कर में फंस गई और जी वन फंसता है अपना, इसका सी वन फंसा है। सिमिलर प्रोनाउंसिएशन है, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है कि बी फंस गई सी वन में, हमारी बेचारी ज़िंदगी बी से ऐसे याद रख लो, फंस गई एफ ई एस फीस के चक्कर में फंस गई सी वन में और हमारी जी वन में फंस गई है ज़िंदगी, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है। कॉम्प्लेक्स वन में क्या है, F M N F E S. देखो कॉम्प्लेक्स के अंदर क्या है, F M N F E S, उसके बाहर क्या है, क्यू क्यू एच टू। फिर कॉम्प्लेक्स थर्ड के अंदर क्या है, बी फंस गई सी वन में, और साइटोक्रोम भी याद रखना, साइटोक्रोम बी फंस गई साइटोक्रोम सी वन में। ये था कॉम्प्लेक्स वन और थ्री। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, जैसे ही N A D S two ने इलेक्ट्रॉन दिया, ये इलेक्ट्रॉन आया एफ एम एन के पास, एफ एम एन ने बोला ले भाई कैच कर, एफ ई एस ने कैच करा, एफ ई एस ने बोला क्यू को ले तू कैच कर, क्यू ने कैच किया, फिर क्यू ने बोला क्यू एस टू के भाई तू कैच कर, तो क्यू एस टू ने कैच किया। इस तरह से पासिंग पासिंग चल रहा है, ठीक है। तो अभी तक तो सब क्लियर है सर, सिर्फ इलेक्ट्रॉन दिया है और हम पास पास कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे क्यू एस टू के पास आया वो इलेक्ट्रॉन गया फिर साइटोक्रोम बी के पास, इसने बोला भाई तू पकड़ एफ ई एस, फिर एफ ई एस ने बोला भाई साइटोक्रोम सी वन तू ले ले। अब साइटोक्रोम सी वन भी आगे देगा, तो साइटोक्रोम सी वन देता है साइटोक्रोम सी को, ठीक है। सी वन किसको देता है, सी को देता है। अब सी बोलता है कि चले मैं चला कॉम्प्लेक्स फोर के पास। अच्छा ये कॉम्प्लेक्स टू के पास क्यों नहीं आया, क्योंकि कॉम्प्लेक्स टू जो है थोड़ा नीचे शिफ्ट है, ठीक है। तो साइटोक्रोम सी के पास आया, अब साइटोक्रोम सी से ये सीधा गया साइटोक्रोम ए और ए थ्री के पास, पहले आया ए के पास, फिर ए से गया ए थ्री के पास, ठीक। तो देख लो कुछ भी नहीं है, बड़ा सिंपल सा है, वापस देख लो एक बार। सबसे पहले N A D S two आया अपना इलेक्ट्रॉन लेके, N A D S two का बनाता, मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में कैसे बनाता है, सिट्रिक एसिड साइकिल चलती है वहाँ पे, तो वहाँ पे N A D S two बनता है। वो अपना इलेक्ट्रॉन लेके आया इनर इनर मेम्ब्रेन में माइटोकॉन्ड्रिया की, वहाँ पे उसने देखा कॉम्प्लेक्स वन प्रेजेंट है प्रोटीन का, तो उसने इलेक्ट्रॉन दे दिया। इलेक्ट्रॉन गया एफ एम एन के पास, ये है प्रिंसिपल साहब, इनने बोला मेरा मन है फीस ज़्यादा है, मैंने बोला ठीक है सर फीस ज़्यादा है, मैं पूछ तो लूँ क्यों, वो बोले है तो है मेरी मर्जी, मैंने कहा ठीक है भाई। अब साइटोक्रोम बी फंस गई सी वन में, यह है कॉम्प्लेक्स थ्री। उसके बाद यहाँ से गया साइटोक्रोम सी के पास, अच्छा सेकंड में क्यों नहीं आया, क्योंकि सेकंड जो है थोड़ा नीचे शिफ्ट है। उसके पास ये गया कॉम्प्लेक्स नंबर फोर्थ के पास, साइटोक्रोम ए में, फिर ए थ्री में। अब आपको पूछा जाता है कि फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, तो बच्चे क्या गलती करते हैं, बच्चे गलती करते हैं कि ये रहा ए थ्री, कॉम्प्लेक्स फोर में आखिरी यही है तो यही होगा, नहीं, ये ए थ्री भी इलेक्ट्रॉन शिफ्ट करता है ऑक्सीजन के पास, तो final electron acceptor electron transport chain में होता है ऑक्सीजन, ठीक है।
और फाइनल प्रोडक्ट क्या बनता है। अब देखो जो ये ऑक्सीजन है मैट्रिक्स में बनेगा, ठीक है, मैट्रिक्स में बहुत सारे हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो ये ऑक्सीजन क्या करेगा, हाइड्रोजन के साथ जुड़कर वाटर बनाएगा। तो आपको पूछा जाता है कि फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर, तो हमने देखा ऑक्सीजन है, और final product of electron transport chain हमने देखा पानी है, तो पानी तो फाइनल प्रोडक्ट हो गया और फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर हो गया ऑक्सीजन। यहाँ तक क्लियर है आपको? तो यही है etc. यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा है बस, ठीक है। अब देखो मेन बात, हमें इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र करके मिल क्या रहा है, हम ये इलेक्ट्रॉन को क्यों पास पास करवा रहे हैं। तो देखो जैसे इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जाएगा, जाता जाएगा, तो इसकी एनर्जी रिलीज होगी। उस एनर्जी को यूज़ करते हुए, अब यहाँ पे ध्यान से देखना आप एक सेकेंड, ये N A D S two था, यहाँ पे इसने इलेक्ट्रॉन दिया और ये कन्वर्ट हो गया एन ए डी में, ठीक है। अब यहाँ से हाइड्रोजन भी गया है, देखो यहाँ हाइड्रोजन था और यहाँ हाइड्रोजन नहीं है, तो यहाँ पे कहाँ पे आया हाइड्रोजन, मैट्रिक्स में, ठीक है। N A D S two से जब ये एन ए डी में कन्वर्ट हुआ तो एच प्लस यहाँ पे रिलीज हो गया मैट्रिक्स में। अब जैसे जैसे ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ये इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होने के दौरान इलेक्ट्रॉन जो है एनर्जी रिलीज करता है, ठीक है। और इसी एनर्जी का फ़ायदा उठाते हुए जो हाइड्रोजन मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट है, ये जाएगा आपका इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में, इस तरह से। किसका फ़ायदा उठाते हुए, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट हो रहा है कॉम्प्लेक्स प्रोटीन में, उसकी एनर्जी का यूज़ करते हुए ये हाइड्रोजन मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया से जाएगा इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में। यह रही आपकी इंटर मेम्ब्रेन स्पेस और यहाँ पे मैंने दिखा रखा है कि हाइड्रोजन आ रहा है, ठीक है, क्लियर है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, देखो ड्यू टू इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र, अब यहाँ पे मेरे को आगे चलना पड़ेगा, एनर्जी रिलीज, हमने देखा कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हुआ तो एनर्जी रिलीज हुई इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होने की वजह से, ठीक है। And this energy is use by hydrogen, हमने देखा कि जो एनर्जी रिलीज हुई इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होने की वजह से, उस एनर्जी को हाइड्रोजन ने यूज़ किया और वो चल गया इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। And this energy is use by hydrogen and hydrogen transfer from matrix of mitochondria to intermembrane space. तो हाइड्रोजन ने एनर्जी को यूज़ किया और मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया से इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में वो चला गया, ठीक। यहाँ पे देखो अब धीरे धीरे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जाते जाएंगे, इलेक्ट्रॉन से एनर्जी रिलीज होती जाएगी, तो H plus जो है मैट्रिक्स से जाते जाएंगे इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में। Now maximum hydrogen H plus goes into intermembrane space and due to this, और इसकी वजह से क्या होगा, एक प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट हो जाएगा। प्रेशर ग्रेडियंट मतलब कि हाइड्रोजन जो है अब इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में ज़्यादा हो जाएंगे, H plus जो है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में ज़्यादा हो जाएंगे और मैट्रिक्स में जो है H plus बहुत कम हो जाएंगे, ठीक है। ये लगातार चलता रहेगा। तो, तो अब क्या होगा, देखो अब अपना फ़ोन वापस रोटेट कर लो, अब ध्यान से देखना। अब ये हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन की एनर्जी जो रिलीज हुई उसको यूज़ करके इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में तो पहुंच गए, पर वहाँ से वापस नीचे कैसे आएंगे? नीचे क्यों आना है? क्योंकि प्रेशर ग्रेडियंट बन गया, ठीक है, तो नीचे आना पड़ेगा इनको। तो जैसे ये आउटर मेम्ब्रेन है माइटोकॉन्ड्रिया की, ये इनर मेम्ब्रेन है, और ये जो है बीच का स्पेस है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, जहाँ पे हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा हो गए। तो अब एक और कॉम्प्लेक्स होता है दैट इज़ कॉम्प्लेक्स फिफ्थ, और ये कॉम्प्लेक्स फिफ्थ क्या करता है, इस हाइड्रोजन को यहाँ से वापस लाता है मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक। तो कॉम्प्लेक्स फिफ्थ को हम बोल सकते हैं F naught F one particle. ये जो बड़ा सा है ये है एफ नॉट, ये, और ये जो हेड लाइक पार्ट है ये है एफ वन। तो हम दोनों को मिला के बोल रहे हैं F naught F one particle that is complex fifth. क्या यूज़ है इसका? कॉम्प्लेक्स फिफ्थ जो है इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में जितने भी हाइड्रोजन है उन सबको लाएगा वापस मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। अब ध्यान से देखना यहाँ पे क्या हो रहा है, ध्यान से सुनना। जैसे जैसे हाइड्रोजन जो है अंदर आते जा रहे हैं F naught F one particle की मदद से, अब ये जो एफ वन है, ये जो एफ वन है उसको हम हेड बोल रहे हैं, हेड की तरह ही है ये। तो यहाँ पे एंजाइम होता है एटीपी सिंथेस। क्या नाम है? एटीपी सिंथेस। सिंथेस मतलब बनाने वाला, किसको बनाने वाला? एटीपी को बनाने वाला। तो यहाँ पे एंजाइम प्रेजेंट होता है एटीपी सिंथेस, जिसकी वजह से एडीपी जो है एडिनोसिन डाइफॉस्फेट वो कन्वर्ट हो जाएगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट में। देखो नाम से देखो, डाइफॉस्फेट है तो एक फॉस्फेट और जोड़ दूं तो क्या हो जाएगा? ट्राइफॉस्फेट। तो एडीपी में एक फॉस्फेट और जोड़ दिया तो बन गया एटीपी। अब ये कैसे बना सर? कोई जादू है क्या? नहीं, जो हाइड्रोजन ऊपर से नीचे आ रहा है उसकी पोटेंशियल एनर्जी यूज़ करके एडीपी जो है एटीपी में कन्वर्ट होगा। और वैसे भी यहाँ पे तो एंजाइम भी है एटीपी सिंथेस, तो दोनों तरफ से मदद मिल रही है, ठीक है। तो जब एडीपी से एटीपी बन रहा है, ये जो एडीपी है इससे एटीपी बन रहा है, इसी प्रोसेस को हम कह रहे हैं oxidative phosphorylation. क्या बोल रहे हैं? Oxidative phosphorylation. यहाँ पर जो हाइड्रोजन ऊपर से नीचे आ रहे हैं उनकी पोटेंशियल एनर्जी यूज़ करके एडीपी जो है एटीपी में कन्वर्ट हो रहा है, इसे हम कहेंगे oxidative phosphorylation. तो ये पूरी etc किसके लिए चल रही थी? एटीपी बनाने के लिए। हम ये पूरा ड्रामा कर क्यों रहे थे? ताकि हमारी एटीपी बन जाए, ठीक है। अब एक और इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताना भूल गया ऊपर, एक बार चलते अपन साइकिल पे। देखो यहाँ पर, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स टू का क्या रोल है। जो आ, अपन ने देखा कि एन ए डी एस टू जो था वो तो इधर गया कॉम्प्लेक्स वन के पास। अब जो F A D S two है वो जाएगा कॉम्प्लेक्स सेकंड के पास जो कि नीचे है थोड़ा, ठीक है। तो F A D S two गया, इसने अपना इलेक्ट्रॉन दिया, यहाँ पर एफ ई एस होता है, पहला इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन होता है यहाँ पर कॉम्प्लेक्स टू में? एफ ई एस, ठीक। फिर ये जो है कंटिन्यू हो जाएगा यहीं से, यहाँ से, Q, Q H two, ठीक है, B, F E S, C one, C. पर सबसे पहले कॉम्प्लेक्स टू में क्या होगा कि F A D S two जाता है यहाँ पर, अपना इलेक्ट्रॉन देता है एफ ई एस को, और फिर ये साइकिल यहाँ से कंटिन्यू होती है, यहाँ से क्यू, क्यू एच टू, ठीक है। तो इतना सा आपको ध्यान रखना है बस। अब आगे चलते हैं और देखते हैं इसके सिग्निफिकेंस, और फिर आपका लेक्चर ख़त्म। तो देखो एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है और बहुत अच्छा सिग्निफिकेंस है, ध्यान से सुनना कि जैसे जो N A D S two, F A D S two citric acid cycle में बन रहा था मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में, वो क्या कर रहे थे, अपना इलेक्ट्रॉन दे दे के आ रहे थे, और जैसे ही वो अपना इलेक्ट्रॉन दे रहे थे वो कन्वर्ट हो रहा था एन ए डी में, एफ ए डी में, ठीक है। तो होता क्या है, N A D S two बना मैट्रिक्स में, वो जाएगा इंटरमेम्ब्रेन के पास, वहाँ पे देखेगा कॉम्प्लेक्स प्रोटीन, वहाँ पे अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा और बन जाएगा N A D, F A D. तो ये क्या हुए, ऑक्सीडाइज हुए, N A D S two से N A D, F A D S two से एफ ए डी, ये क्या हुआ, ऑक्सीडाइज्ड हुए, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, नाउ दिस ऑक्सीडाइज फॉर्म, अब जो ये एन ए डी है, एफ ए डी है, ये किस में यूज़ आएंगे, ये इलेक्ट्रॉन कैरियर की तरह यूज़ आएंगे ग्लाइकोलाइसिस में, क्रेब्स साइकिल में, या फिर आप बोल लो टी सी ए साइकिल में, सिट्रिक एसिड साइकिल में। तो जो ये ऑक्सीडाइज फॉर्म बना इलेक्ट्रॉन कैरियर का, ये जाएंगे वापस ग्लाइकोलाइसिस में, सिट्रिक एसिड में, और वहाँ पे वापस क्या करेंगे, ये एफ ए डी से F A D S two बनाएंगे, ठीक। और वहाँ F A D S two बनाने के बाद ये वापस जाएंगे, तो ऐसे चलती रहेगी। कहाँ जाएंगे, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में, सॉरी इनर मेम्ब्रेन में, जहाँ पे कॉम्प्लेक्स प्रोटीन प्रेजेंट है। तो ये सीरीज चलती रहेगी, ठीक है। और दूसरा इसका सिग्निफिकेंस क्या है, देखो दूसरा है जनरेटिंग प्रोटॉन ग्रेडियंट। हमने देखा था प्रोटॉन ग्रेडियंट बन गया था, हाइड्रोजन जो है ऊपर बहुत ज़्यादा हो गए थे और मैट्रिक्स में कम हो गए थे। फिर हमने कॉम्प्लेक्स फिफ्थ से जो है, यहाँ पर देखो आप, मैंने आपको बताया है कि कॉम्प्लेक्स फिफ्थ से अपन ने हाइड्रोजन वापस नीचे लाए थे, ठीक है। तो ये नीचे क्यों आ रहे थे, क्योंकि यहाँ पे ग्रेडियंट बन गया था। तो इसी ग्रेडियंट की वजह से एटीपी फॉर्म हो रही थी, मैंने आपको बताया। तो वही इसका सिग्निफिकेंस है, यहाँ पर जो है फाइनली एटीपी फॉर्म हो जाती है। तो ये दो सिग्निफिकेंस आपने देखे, generating proton gradient, regenerating electron carriers, और भी आप लिख सकते हो कि एटीपी बना रही है अच्छी खासी, ठीक है। अब ये inhibitors दे रखे हैं, ज़्यादा काम के हैं नहीं, फिर भी एक बार मैं बोल के बता देता हूँ आपको। अब यहाँ पे दे रखा है कि हम साइटोक्रोम बी से साइटोक्रोम सी वन में इलेक्ट्रॉन को नहीं ट्रांसफ़र कर पाएंगे, क्योंकि वहाँ पर आ गया इनिबिटर जिसका नाम है एंटीमाइसिन ए, ठीक है। वैसे ही एफ एम एन से हम क्यू तक नहीं पहुँचा पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे क्या आ गया, देखो इसको ऐसे याद रखो, अम्मी टेल रोटी नियोन, पर इसको याद रखने का तरीका मैं बताता हूँ, बिल्कुल देसी ट्रिक। अम्मी ने ताला लगा दिया, अम्मी ताल, ठीक है, अम्मी ने ताला लगा दिया, बोल रही है रोटी नहीं मिलेगी आज, ठीक है। तो ऐसे याद रह जाएगा तुम्हें, एमिटल रोटी नियोन, अम्मी ने ताला लगा दिया, बोले रोटी नहीं मिलेगी आज, ठीक। दूसरा है पिरिसिडीन ए माइनस, याद रखना हो तो ठीक, पर एक तो याद हो गया अपने को। तो इस तरह से inhibitors हैं etc के। अपन ने क्या क्या देखा एक बार समराइज कर लेते हैं।
सबसे पहले अपन ने देखा electron transport chain, फिर अपन ने लास्ट लेक्चर की बात करी, टोटल 34 एटीपी बनते हैं। फिर अपन ने देखी साइकिल काफ़ी अच्छी है, ठीक है, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, विजिट करो, पीडीएफ डाउनलोड करो और अच्छे से नोट्स बनाओ, ठीक है। फिर अपन ने देखा है F O F N particle, inhibitors of etc, और फिर देखिए लास्ट में सिग्निफिकेंस। ये था आज का आपका लेक्चर। बहुत जल्दी मिलते हैं H M P shunt, gluconeogenesis और भी कई तरह की, जैसे de novo synthesis of fatty acid, beta oxidation of fatty acid, enzymes, बहुत सारा BIOCHEMISTRY में पढ़ाना है मेरे को आपको। आपने जिसने ग्लाइकोलाइसिस सिट्रिक एसिड नहीं देखी ज़रूर देखना, आपको याद हो जाएगी। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. बने रहिए, जुड़े रहिए। और अगर किसी का भाई बंधु नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो मैंने यहाँ पर BIOLOGY क्लास इलेवन ट्वेल्थ की chemistry, sorry biology class eleven twelfth chemistry, साथ में क्विक रिवीजन सीरीज भी यहाँ पे करा रखी है क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ, तो ज़रूर ये चैनल सजेस्ट करना। Thank you.